सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, वीडियो को पूरा देख करके जाना। सबसे पहले तो निदेशालय से एक आदेश आया है जिसमें बड़ी खुशखबरी है आंगनबाड़ी बहनों के लिए, और इसके अलावा फिर मानदेय से जुड़ी हुई जानकारियां भी आप सबको देंगे। कौन कौन से जनपदों में और कल पैसे देखने को मिले हैं उनके बारे में भी बताएंगे और बहुत कुछ जानकारियां इस वीडियो में मिलेंगी। तो सभी आंगनबाड़ी बहनों, वीडियो को पूरा ध्यानपूर्वक सुन करके और देख करके ही जाना। बात करते हैं सबसे पहले इस आदेश की। तो निदेशालय बाल विकास सेवा पुष्टाहार उत्तर प्रदेश के लखनऊ से सरनीत कौर ब्रोका जो निदेशक हैं, उन्होंने 28 मार्च को ये लेटर जारी किया है। परसों इस लेटर में उन्होंने जो है इतने जिलों के जो डीपीओ हैं, यानी प्रभारी जिला कार्यक्रम और मेन जिला कार्यक्रम, दोनों डीपीओ को ये लेटर भेजा गया है। अब इन जनपदों के हम नाम एक एक करके लेने वाले हैं और जिन जिन जनपदों के नाम आ जाएं तो वहाँ की आंगनबाड़ी बहनों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। यहाँ पर अलीगढ़ जिला भी है, अंबेडकर नगर जिला भी है, अमरोहा भी है, बदायूं भी है, बागपत है, बलरामपुर है, बांदा है, बरेली है, बहराइच है, बिजनौर है, बुलंदशहर है, चंदौली है, चित्रकूट है, देवरिया है, एटा है, इटावा है, फर्रुखाबाद है, फतेहपुर है, फिरोजाबाद है, गोंडा है, गोरखपुर है, हमीरपुर है, हापुड़ है, हाथरस है, जालौन है, जौनपुर है, कन्नौज है, कानपुर देहात है, कासगंज भी है, कौशाम्बी भी है, कुशीनगर भी है, लखीमपुर खीरी भी है, मैनपुरी भी है, मथुरा भी है, मेरठ है, मुरादाबाद है, मुजफ्फरनगर है, पीलीभीत है, रामपुर है, सहारनपुर है, संभल है, संत कबीर नगर है, शाहजहांपुर है, शामली है, श्रावस्ती है, सिद्धार्थनगर है और सोनभद्र भी है। तो उत्तर प्रदेश के इतने जिलों के जहां जहां मैंने नाम लिए हैं वहां के जिला कार्यक्रम अधिकारी और प्रभारी जिला कार्यक्रम अधिकारी को निदेशालय से निदेशक सरनीत कौर ब्रोका जी ने 28 मार्च को ये लेटर जारी करके भेजा, जिसका पत्रांक अठारह अट्ठावन है। और विषय में इस लेटर के उन्होंने लिखा कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ती से मुख्य सेविका पद पर नवचयनित अभ्यर्थियों के जनपद में योगदान के संबंध में। तो जो नई नई आंगनबाड़ी बहनें सुपरवाइजर अभी अभी बनी हैं, उन सभी आंगनबाड़ी बहनों का अपने अपने नवचयनित अभ्यर्थियों के जो जहां कहीं भी जनपद उनको मिले होंगे वहां पर वो अपना योगदान दें, यानी वहां पर अपना कह लो कि अपने उस पद पर सुपरवाइज़र वाले उस पर जाएं और उस पर जो है रह कर के अपना आप काम करें, यानी अपना योगदान दें या ज्वाइनिंग अपनी वहां पर स्टार्ट कर दें जा कर के। ये चीज़ें हैं। लेटर तो सबको मिल ही गए थे। अब आगे देखो, इसमें विभाग ने या निदेशालय से निदेशक जी ने क्या लिखा। उपयुक्त विषय के संबंध में अवगत कराना है कि विभाग में आंगनबाड़ी कार्यकर्ती से मुख्य सेविका पद पर कट ऑफ तिथि एक सात दो हज़ार सत्रह के आधार पर संपादित चयन प्रक्रिया में चयन अभ्यर्थियों को निदेशालय के द्वारा माह जुलाई 2023 से जनवरी 2024 के मध्य नियुक्ति पत्र निर्गत करके आवंटित तैनाती जनपद में पंद्रह दिन के अंदर योगदान करने की समय सीमा निर्धारित की गई थी। नियुक्ति पत्र में यह भी उल्लेख किया गया था कि संबंधित जनपद के जिला कार्यक्रम अधिकारी के द्वारा नवचयनित अभ्यर्थियों यानी मुख्य सेविकाओं के जनपद में योगदान करते समय उनके द्वारा प्रस्तुत शैक्षणिक अभिलेख एवं प्रमाण पत्रों की प्रति सहित घोषणा पत्र मूल रूप से निदेशालय को उपलब्ध कराया जाएगा। उपरोक्त निर्देशों की अनुपालन आख्या वर्तमान तिथि तक अप्राप्त है। यह स्थिति अत्यंत ही खेदजनक है। तो यहाँ पर जो खुशी है वो खुशी में ना रह करके जो है यहाँ पर आप देख रहे हैं किस किस ओर जा रही है। ये उन नवचयनित आंगनबाड़ी बहनें जो सुपरवाइज़र बनाई गई थी उनको निदेशालय से लेटर दिए गए थे और पंद्रह दिन में जो है अपने जगह तैनाती जगह पर जहां उनका ज्वाइनिंग हुआ है वहां पर जाकर के नौकरी करने के लिए भी बोला गया था कि पंद्रह दिन के अंदर वहां पर अपना ज्वाइन कर लो जाकर। तो अभी तक वो चीज़ें और उसमें उसके तहत जो भी प्रमाण पत्र भी जो डीपीओ लोग चेक करते वो सब निदेशालय को भी जाने थे, जिसको अभी तक डीपीओ लोगों ने निदेशालय नहीं पहुंचाया, या यूं कहें कि निदेशालय में वो चीज़ें अभी भी अप्राप्त हैं। तो आगे क्या कहा गया निदेशालय से, जरा सुनिए। अतः आपको निर्देशित किया जाता है, किसको, डीपीओ लोगों को, कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ती से मुख्य सेविका पद पर नवचयनित अभ्यर्थी की जनपद में योगदान से संबंधित जो सूचना है वो निर्धारित प्रारूप पर तीन दिन के अंदर विभागीय मेल आईडी जो कि यहाँ पर दी गई है एवं यथा आवश्यक जो अभिलेख हैं और जो घोषणा पत्र है विशेष पत्रवाहक के माध्यम से एक सप्ताह में निदेशालय को उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। निदेशक जी ने कहा है डीपीओ लोगों को कि एक सप्ताह के अंदर जो है वो सभी कागज जो हैं जो मैंने अभी बताए उन सब चीज़ों को वहाँ पर निदेशालय विशेष पत्रवाहक के माध्यम से एक सप्ताह के अंदर उपलब्ध करा दें या पहुँचा दें। ये बहुत ही ज़रूरी एक काम है जिसको लेकर के कहा गया था, लेकिन इस मामले में आप देख रहे हैं कि जनपदों के स्तर से लापरवाहियाँ बरती गई हैं। हमारी नई नई आंगनबाड़ी बहनें सुपरवाइज़र बनी हैं और ऐसे में आप देख रहे हो कि उनके सुपरवाइज़र बनने के बाद का जो प्रोसेस है वो आगे किस तरीके से धीमी गति से बढ़ रहा है, या यूँ कहें कि वो बढ़ ही नहीं रहा, आगे भेजा ही नहीं गया। रेशमा बहन मुरादाबाद से हैं और उन्होंने मुरादाबाद से एक ये जानकारी भेजी थी। इसके अलावा मैंने कहा था आप लोगों को इस वीडियो में मानदेय से जुड़ी हुई भी जानकारियां मैं दूंगा, तो आइए आपको बताते हैं। उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जिले से पुष्पा बहन आती हैं, इन्होंने अपने मानदेय से रिलेटेड मैसेज किया। भैया जी नमस्ते, मेरे यहाँ आज दिनांक 29 मार्च को यानी कल 29 मार्च को 3 बजे सात हज़ार रुपये इनके वहाँ पर आए और यहाँ पर उन्होंने लिखा, उसके बाद जो है आ, फिर यहाँ पर छः बजे जो है उन्होंने लिखा है कि लगभग ये पाँच सौ हज़ार लिख दिया है, दरअसल पाँच हज़ार वो लिखना चाहती थी, एक जीरो इनका छूट गया, पाँच हज़ार रुपये का एक और मैसेज आया, यानी सात हज़ार प्लस पाँच हज़ार। ये इन्होंने कहा है कि इनके श्रावस्ती के ब्लॉक सिरसिया में पैसा कल आया है। तो कल बहुत से जगह खुशखबरी मिली, खुशखबरी वो भी ऐसी कि पैसा कई कई महीनों का जो पीएलआई का था वो सब पैसा बहनों का पहुंचाया गया। इसके अलावा भी जो रह गई है थोड़ी बहुत कसर वो ये है कि कुछ जनपदों में कुछ भाई बहनों का पैंतालीस सौ मद का पैसा अभी भी नहीं आया। बाकी राज्य सरकार का जितना भी अंश था अतिरिक्त मानदेय का, फरवरी का या इसके पहले के महीनों के पीएलआई का, वो सब पैसे पहुंच गए हैं। अब बात करें, आगे चलते हैं कुछ और जानकारियों की और फिर हम पुनः मानदेय वाले मैसेजों पर आएंगे। अभी और जनपदों के मानदेय की जानकारी आपको देंगे। उत्तर प्रदेश के अमेठी जिले से हितेश बहन आती हैं, जिन्होंने एक जानकारी प्रसारण के लिए ऑल इंडिया को भेजी है। इसमें आप देखिएगा, कार्यालय बाल विकास परियोजना अमावा रायबरेली से एक लेटर 27 मार्च को अभी अभी ये जारी किया गया। इसमें श्रीमती गिरीश कुमारी आंगनबाड़ी कार्यकर्ती आंगनबाड़ी केंद्र कोडर सब जो है बुजुर्ग तीन से आती हैं और इनको लेकर के यहाँ पर कुछ बातें आई हैं। दरअसल इनके चयन के खिलाफ शिकायतें प्राप्त हुई हैं। आइए बताते हैं मामला पूरा क्या है।
आपके चयन के संबंध में शिकायत प्राप्त हुई है कि आपका नाम पुरुषोत्तमा पुत्री श्री राजेंद्र कुमार ग्राम सभा करेटी मानिकपुर कुंडा की निवासी हैं। आपके द्वारा कुमारी गिरीश कुमारी पुत्री श्री चितरई राम जगदीशपुरा का हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की शैक्षणिक योग्यता का प्रमाण पत्र लगा करके चयन हुआ है। यानी शिकायत ये आई कि नाम इन मोहतरमा का अलग है और इन्होंने किसी और का नाम वाम लगा करके किसी और के जो है ये सब लगा करके कागज और नौकरी उन्होंने कर ली, ऐसा शिकायत आया। इसी संबंध में लिखा गया कि उक्त शिकायत के संबंध में आपको दूरभाष पर अधोहस्ताक्षरी कार्यालय से सूचना दी गई थी कि आप अपना हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की शैक्षणिक योग्यता की मूल प्रति कार्यालय में आकर के जमा करें, जिससे शिकायत की जांच की जा सके। परंतु आपके द्वारा अभी तक हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की शैक्षणिक योग्यता की जो मूल प्रति है कार्यालय में जमा नहीं करी गई, जो कि अधोहस्ताक्षरी के आदेशों की अवहेलना है। आपको दो दिन के अंदर पत्र के माध्यम से पुनः सूचित किया जा रहा है कि आप अपनी शैक्षणिक योग्यता की मूल प्रति कार्यालय में जमा करें, जिससे शिकायत की जांच करके शिकायत निस्तारित की जा सके। यदि आपके द्वारा दो दिवस के अंदर शैक्षणिक योग्यता की मूल प्रति कार्यालय में जमा नहीं की जाती है तो यह मान लिया जाएगा कि आपके संबंध में जो शिकायत हुई है वो सत्य मानते हुए उसको, और आपके ऊपर धारा 419, धारा 420 इसमें प्राथमिकता दर्ज कराते हुए आपके मानदेय सेवा समाप्ति की पत्रावली उच्चाधिकारियों को प्रेषित कर दी जाएगी। साथ ही साथ अभी तक विभाग द्वारा जो भी मानदेय आपको दिया गया है वह ब्याज के साथ में आपसे वसूली भी कर ली जाएगी, जिसके लिए आप पूर्णतया उत्तरदायी होंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि धोखाधड़ी 420 का मामला, 419 का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है, शिकायतें प्राप्त हुई हैं कि एक आंगनबाड़ी जो जॉब कर रही हैं वो किसी और के कागजात उनके लगे हैं, नाम भी किसी और का है और फर्जी तरीके से नौकरी कर रही हैं। इसके बाद जब विभाग ने उनको बोला कि अपने जो मूल अभिलेख हैं, जो असली वाले कागजात हैं, उनको लेकर कार्यालय आओ, तो यहाँ पर वो अभी तक कार्यालय पर नहीं पहुंची हैं। फिर से लेटर कार्यालय से आया है, दो दिन का समय इनको दिया गया है। अगर ये नहीं जाती हैं तो फिर विभाग मान लेगा कि शिकायत प्राप्त हुई है, जिससे बचने के चलते ये इन जांचों से भाग रही हैं, इसीलिए अभिलेख प्रस्तुत नहीं कर रही हैं और कोई जवाब इनकी तरफ से नहीं जा रहा। तो ऐसे में इनका नौकरी भी जाएगा और इनका जो मानदेय भी रोक दिया जाएगा और साथ ही साथ इनके ऊपर दो धाराओं में मुकदमे भी दर्ज होंगे, चार सौ बीसी का, 419 का। इसके अलावा जितना भी पैसा आज तक इनको मानदेय स्वरूप मिला है वो भी पूरा पूरा मानदेय ही नहीं, पूरा ब्याज के साथ में इनसे वसूला जाएगा। और जितना मानदेय हो जाएगा, कहीं जो है ऐसे ही इससे आधा या इससे ज़्यादा ही आपका ऊपर से ब्याज भी हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं ब्याज प्लस टोटल मानदेय बहुत बड़ी एक रकम हो जाएगी जो शायद ये अदा भी ना कर पाएँ। तो इसीलिए वहाँ जाओ और अपना जो भी है उसको प्रस्तुत करो, क्योंकि नौकरी करने से पहले ही साइन करवाए जाते हैं। किसी भी तरह की फर्जीवाड़ा, धोखाधड़ी अगर हम करते हैं तो फिर वसूली होगी, ये सब होगा और उसके लिए हम व्यक्तिगत रूप से जिम्मेदार होंगे, ये सब मुकदमे दर्ज होंगे, सब कुछ साइन हो जाते हैं। तो फिर भी अगर कोई शासन को, नियमों को अगर उल्लंघन करते हुए फर्जी तरीके से ऐसे धोखाधड़ी चार सौ बीसी करके अगर कोई नौकरी हासिल कर लेता है तो इन फ्यूचर ऐसे ही दिक्कतों का सामना आगे करना पड़ता है। तो यहाँ पर उनके खिलाफ फिलहाल शिकायत प्राप्त हुई है। फिलहाल इनका मामला क्या है, क्या वाकई में धोखाधड़ी की भी है या नहीं, इन चीज़ों की पुष्टि ऑल इंडिया नहीं करता। केवल इस आदेश के मुताबिक लोगों को सलाह दे रहा है आप लोगों को कि सतर्क रहें, सावधान रहें, कभी भी जीवन में फर्जी तरीके से नौकरी का मन ना बनाएं, अन्यथा आगे ऐसे ही दिक्कतें आएंगी। फायदा क्या, जितनी मेहनत जितना कमाया वो ब्याज के साथ में आपसे वसूला जाए। तो ऐसे में अब देखो इनका क्या होता है, और होगा कुछ ना कुछ जरूर। अगर इस मामले को लेकर कुछ दबा ही दिया गया तो बात अलग, लेकिन शिकायतकर्ता अगर मजबूत रहे, समझदार रहे तो वो शिकायतकर्ता बैठेंगे नहीं। बेशक अगर परियोजना या अधिकारी लोग कुछ लिपापोती कर दें ले दे करके, लेकिन फिर भी अगर वो चाहेंगे तो वो और इधर उधर भागेंगे, मीडिया सोशल मीडिया हर जगह शिकायत करेंगे। यहाँ तक मौका मिला तो मुख्यमंत्री जी तक भी शिकायत पहुंचा देंगे, फिर जांच हो जाएगी तो फिर उस वो अधिकारी भी लपेटे में आ जाएंगे। तो इसलिए कोई अधिकारी भी नहीं चाहेगा कि फर्जी तरीके से जो नौकरी पर लगा है उसको बचाएं और गलत तरीके से वो जांच की रिपोर्ट लगा दे। तो जाहिर सी बात है वो सब लोग सही रिपोर्ट लगाएंगे ऐसे में तो अब कहीं ना कहीं मामले देखने को ऐसे मिलेंगे आगे। तो कुल मिलाकर के अब इनका क्या होगा विभाग तय करेगा। अब इनको जाना है कि नहीं जाना ये अपना जाने, दो दिन का समय इनको दिया गया। महेंद्र मालवीय जी सीहोर से हैं और दैनिक भास्कर में सीहोर में एक ये जानकारी निकल के आई कि पाँच सौ रुपये किराए में इतना छोटा कमरा बैठा करके पढ़ाना बच्चों को बहुत मुश्किल है। लापरवाही तो देखिए, समय पर नहीं मिलता किराया, कार्यकर्ताओं को तीन माह से नहीं मिला जो है यहाँ पर, और मानदेय कारण बताया गया कि बजट नहीं है। तो ये सीहोर जनपद का हाल है, मध्य प्रदेश का ये जानकारी आप देख रहे हैं। उनतीस मार्च का ये आर्टिकल जिसमें आवाज़ उठाई गई है और दैनिक भास्कर की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय को लेकर के आवाज़ को कम से कम उठाया, वरना इतने अखबार और भी हैं, किसी ने भी आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय को लेकर के आवाज़ नहीं उठाई कि कहाँ कहाँ कितना कितना मानदेय उनका बकाया चल रहा है। हाँ, पोस्टें आएंगी तो कभी बिग बॉस की, कभी ये सेलिब्रिटी ने ये किया वो किया, उनके घर वो हो रहा, यही सब चीज़ें बस दिखाई जाती हैं। लोगों की समस्या जो मेन कारण रह गया वो दिखाई नहीं देता, लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मेन आवाज़ उठाई गई।
बताया गया यहाँ पर कि जिले में आंगनबाड़ी की हालत काफ़ी ख़राब है। शहरी क्षेत्र में तो किराया ठीक ठाक है, लेकिन गांव में तो सिर्फ महीने में पाँच सौ रुपये से पाँच सौ पचास रुपये तक ही आंगनबाड़ी भवन का किराए के रूप में मिलते हैं। जहां का आंगनबाड़ी इतना छोटा होता है जिसमें बच्चों को सीखना मुश्किल होता है। और ज़िले में चौदह सौ पंद्रह आंगनबाड़ी हैं, इसमें से दो सौ पचासी के पास भवन ही नहीं है। इनमें से सतहत्तर ऐसे हैं जो निर्माणाधीन है। शहरी क्षेत्र में यह किराया तीन हज़ार रुपये प्रति माह है। भरौंदा ब्लॉक की पड़ता जो पड़ताल की तो चला पता चला कि दो सौ तिहत्तर आंगनबाड़ी हैं, इनमें से एक सौ चौहत्तर विभागीय भवन में संचालित हैं, तिरपन सरकारी भवन में चल रहे हैं, छियालीस आंगनबाड़ी भवन जो है भवन विहीन है, इन्हें किराए के भवनों में लगाया जा रहा है। यहाँ पे जो है लिखा गया कि पानी में मिनी आंगनबाड़ी झोपड़ी में लग रहे हैं, यानी पांगी कोई क्षेत्र होगा। और साथ ही कार्यकर्ता सरमन ने बताया कि चौवालीस बच्चे तीन से छः माह के दर्ज हैं, वही कुल एक सौ पंद्रह बच्चों को झोपड़ी में ही बुलाना पड़ता है। भवन के लिए विभागीय अधिकारियों से बात की गई, लेकिन नतीजे आपके सामने हैं कि कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा। फिलहाल आंगनबाड़ी बहनों को मानदेय भी आपको बताना चाहेंगे कि लंबे समय से नहीं मिला। लिखा गया है कि यहाँ पर आंगनबाड़ी में यहाँ की सहायिका ने बताया कि तीन महीने से किराया नहीं आया था, अब इसका मैसेज आ गया है, लेकिन सैलरी अभी भी नहीं आई। तो देखिएगा मानदेय उनका वहाँ पर बकाया चल रहा। तो मध्य प्रदेश में भी सीहोर में देखिएगा ये आलम बना है। जब तक शिवराज सरकार रही तब तक ऐसा लगा समय पर पैसा पहुंच रहा था। जब से सत्ता परिवर्तन हुआ पार्टी वही है, बस चेहरे बदल गए हैं मुख्यमंत्री पद के। और ऐसे में आप देख रहे हैं आंगनबाड़ी बहनों की तरफ मानो कोई ध्यान ही नहीं जा रहा नई सरकार का। लिखा है जिले में ऐसे हालात हैं, दो साल पहले सतहत्तर भवन मंजूर हुए जो आज भी अभी अधूरे पड़े हैं। बताओ दो साल से आंगनबाड़ी सेंटर ही नहीं बनवा पाए। अरे एक साल नहीं लगता है इंसान का मकान बनते हुए, लेकिन ये सरकारी योजनाएं इनके तहत दो दो साल क्या दस दस साल भी इससे भी पुराने रिकॉर्ड के सेंटर पड़े हैं जो कि बस अधूरे पड़े हैं, वो बन करके तैयार ही नहीं हुए। शासन प्रशासन अधिकारी पता नहीं जांच निरीक्षण के नाम पर क्या खाना पूर्ति करते हैं और क्या उनको मलाई खाने को मिल जाती है, जिसके चक्कर में वो रिपोर्टें आगे बढ़ती नहीं और कोई जांच इन मामलों में होती ही नहीं। जहां पर आप देखेंगे पाँच पाँच साल, चार चार साल, तीन तीन साल से सेंटर अधूरे पड़े, कभी बजट का हवाला तो कभी कुछ, इस तरह से काम रोक दिए जाते और आगे फिर कुछ बढ़ता ही नहीं और वो पैसे सब चट हो जाते हैं और उसमें कहीं ना कहीं सवाल फिर खड़े होते हैं। रमावती जी हैं, आगरा से आती हैं, पंद्रह सौ रुपये इनके वहाँ पर पहुँच गए हैं, एक ये मैसेज उन्होंने भेजा है। शशिकला जौनपुर से हैं, तीन सौ रुपये इनके वहाँ पर कल अट्ठाईस को दरअसल आए थे, वो मैसेज भेजा है। मनोज जी प्रयागराज से, इनका कहना है तीन हज़ार रुपये आए हैं, माता उन्मुखीकरण का पैसा को लोकेटेड हूँ इसीलिए आठ हज़ार एक सौ दस रुपये वो और आए हैं बच्चों के खेल खिलौने के लिए, लेकिन वह बोले हैं कि हम लेंगे, सामान लेंगे और देंगे, लेकिन नहीं लिखा लेकिन वही देंगे इधर उधर का सामान, क्या भैया जी बताएं। कुल मिलाकर के ये वहाँ पर प्रधान, इनका कहना है कि प्रधान के खाते में सब पैसे आए हैं तीन हज़ार और ये कोलोकेटर वाले वो सब पैसे, देखो ये प्रधान के नहीं, ये इस प्रबंधन समिति जो स्कूल का था उसके अकाउंट में आने चाहिए थे, वहीं पर आए होंगे, ध्यान देना। और जहाँ कहीं भी फ़िलहाल आए हों, जिस मद में आए हैं वो सब बता दिया गया और वही सब सामान वही चीज़ों में पैसा लगना चाहिए। अगर नहीं लगता है, नहीं वो हो रहा है, तो आप चाहें तो इस बात की शिकायत विभाग से अपनी कर सकती हैं। गुप्ता देवी हैं सीतापुर से, लिखा गया पंद्रह सौ, हज़ार और पाँच सौ इतने रुपए उनतीस तारीख को आ गए हैं। अनीता जी मुरादाबाद से हैं, इनके वहाँ पर भी उन्होंने बताया पाँच सौ, पंद्रह सौ और हज़ार रुपये पूरा पूरा ये पहुँच गया। सोना जी कुशीनगर से हैं, पंद्रह सौ और उनका कहना है फिर आए हैं, यानी टोटल की बात उन्होंने लिख दी है कि टोटल पैंतालीस सौ रुपये कल आ गए हैं और पैंतालीस सौ ये मानदेय वाले नहीं हैं, अतिरिक्त मानदेय प्लस पीएलआई है। पैंतालीस सौ में एक माह का अतिरिक्त मानदेय है और दो माह का तीन हज़ार पीएलआई शामिल है। इस, इस केस में पैंतालीस सौ उन्होंने बोला है। संध्या वाराणसी से हैं, इनका कहना है कि भैया जी हमारे अकाउंट में राज्य सरकार का मानदेय था और पीएलआई दोनों सक्सेस हो गया है और, और टोटल आ गया था। जयश्री बाराबंकी से हैं, पंद्रह सौ, हज़ार, पाँच सौ इतना पैसा इनका आया है इनके वहाँ पर भी। माधुरी आजमगढ़ से इनका कहना है मानदेय के खाते में आता है गोद भराई अन्नप्राशन का भैया जी, तो दो हज़ार आए हैं भैया जी, तीन हज़ार पिछले महीने में आए थे गोद भराई अन्नप्राशन का। इनका कहना है कि मानदेय खाते में आता है। मेरा जी आगरा से इन्होंने कहा है कि दो हज़ार और पंद्रह सौ रुपये, हज़ार रुपये इतना इनके वहाँ पर भी आ गया। ज्ञानमाल जौनपुर से हैं, उन्होंने कहा कि दो हज़ार और हज़ार और पंद्रह सौ ये सब रुपये इनके वहाँ पर भी आ गए। तो ज़्यादातर जिनका दो दो महीने का पीएलआई बकाया था तो दो महीने का आ गया, इससे ज़्यादा का बकाया था तो वो भी आ गया। सुषमा जी हैं मैनपुरी से, इनका मैसेज है तीन हज़ार और एक, एक हज़ार का मैसेज आया है, ये पैसा आपका अतिरिक्त मानदेय प्लस पीएलआई है। मंजू जी हापुड़ से हैं, हापुड़ में भी पैंतालीस सौ, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ इस तरह से सब पैसे पहुँचे हैं। साथ ही सरोजनी जी कानपुर जो है कानपुर से हैं और हज़ार, पंद्रह सौ, पाँच सौ ये सब रुपये उनके वहाँ पर आ गए हैं। पैंतालीस सौ वाला भी मद का पैसा नहीं आया। एक और मैसेज लगा है जिसमें कि दो सौ उनचास, बाईस और अड़तीस सौ इकतालीस रुपया, ये तीन अकाउंट हैं जो इन्होंने चेक किया होगा अपना, और ये लास्ट का डिजिट आप देखिएगा उनके अकाउंट नंबर के और उस अकाउंट में आए हुए पैसों के या टोटल अमाउंट के बारे में जानकारी है। आठ सौ उनहत्तर जो लास्ट में अकाउंट नंबर है उसमें अड़तीस सौ इकतालीस रुपये हैं, बाकी ये इन्होंने अपना चेक करके भेजा है। किरण गोरखपुर से हैं और इनका कहना है कि भैया जी नमस्ते, सामुदायिक गतिविधियों का जो पैसा है हर तिमाही में आता है और उन्होंने कहा है कि ये मातृ समिति के खाते में आता है। किरण सिंह जिला गोरखपुर ब्लॉक पिपराई से। तो देखो मातृ समिति के खाते में बहन ने कहा है कि वो सामुदायिक गतिविधि के पैसे आते हैं, अब तिमाही के आधार पर आते हैं। सावित्री पांडे गोंडा से हैं, दो हज़ार, हज़ार और हज़ार और साथ ही पाँच सौ इतना सब पैसा इनके वहाँ पर पहुँचा है।
अब शिल्पी अमेठी से हैं, इनके वहाँ से पंद्रह सौ और एक दो हज़ार और एक बारह सौ पचास इतने रुपए उन्होंने कहा है कि आए हैं, मिनी आंगनबाड़ी वर्कर हैं। गायत्री शाह मऊ से हैं और उन्होंने अपने वहाँ से मैसेज भेजा पैंतालीस सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार, हज़ार और टोटल लिख दिया नौ हज़ार रुपये आए हैं। पैंतालीस सौ रुपया तो पच्चीस तारीख को ही आ गए थे, तो देखो पैंतालीस सौ भी इनके पच्चीस तारीख में ही उन्होंने कहा आ गए थे। अब बाकी यहाँ पर आप देखिएगा पंद्रह सौ, दो हज़ार, हज़ार ये भी अभी आ गए, यानी टोटल नौ हज़ार रुपया इनके वहाँ पर पहुँच गया। जिसमें बहन ये एक महीने का टोटल नहीं है, एक महीने का इसमें एक्स्ट्रा पीएलआई भी शामिल है। जैसे कि आपने दो हज़ार और हज़ार का जो मैसेज देखा है, इसमें से ये दो महीने का पीएलआई है, दो हज़ार और हज़ार। साथ ही सरोज देवी वाराणसी से हैं, पंद्रह सौ, तीन हज़ार और पंद्रह सौ रुपये इतना टोटल इनके वहाँ पर आया है। होली तक तो खुशखबरियाँ नहीं मिली, अगर यही पैसा होली के पहले मिलता तो होली और अच्छी जाती, और अब होली के बाद ये फिलहाल ये पैसे मिले हैं, लेकिन आ गए हैं पिछले सभी पीएलआई के, तो ये अच्छी बात है। बेबी गाजीपुर से हैं, बारह हज़ार रुपये उन्होंने लिखा है कि आए हैं। अब देखो इनके वहाँ पर जो पीएलआई होगा वो कई महीनों का बकाया होगा इस केस में, इसीलिए उन्होंने लिखा है बारह हज़ार रुपये आए हैं, तो इनका पूरा पिछला सभी पीएलआई एक साथ आ गया, तो इसीलिए इनको बारह हज़ार देखने को मिला। अब पिछले कई महीनों में ये कई बार निराश हुई होंगी, जब सबका पीएलआई आता होगा इनका नहीं आता होगा, ये कहती होंगी हम तो काम करते हैं फिर भी नहीं आता, ऐसे बहनें बोलती रहती हैं ना। तो अब देखो मैंने बहुत बार कहा हो सकता है पीएलआई आपके वहाँ जनरेट ना किया विभाग ने, इकट्ठा देखो अब आ गया, तो ऐसे कुछ चीज़ें हैं। तो इस बारे में मैंने हर बार कहा था विभाग से संपर्क कर लो, पीएलआई बनाया गया कि नहीं बनाया गया, आपका फिर कब आएगा, वो चीज़ें वही बताएंगे। तो अब देखो सब खुशखबरियां निकल के आ रही। उमा फतेहपुर से हैं, पंद्रह सौ इनके वहाँ पर भी उन्होंने कहा कि आ गए हैं। मीनू रामपुर से हैं, पैंतालीस सौ रुपये उन्होंने कहा है तो जो है टोटल कल अतिरिक्त मानदेय पीएलआई के सब पहुँचे हैं। शोभा रानी मेरठ से हैं, पंद्रह सौ, हज़ार, दो हज़ार ये सब आए हैं, लेकिन पैंतालीस सौ रुपये वाला मैसेज अभी इनके वहाँ पर नहीं आया है। राधा फिरोजाबाद से हैं, पंद्रह सौ रुपये और साथ ही ये और भी रुपए लिखे हैं, पैंतालीस सौ, दो हज़ार, हज़ार ये सब इनके वहाँ पर भी पहुँच गए हैं। साथ ही साथ इनके अलावा निधि सिंह लखनऊ से हैं, बात करें यहाँ की तो पैंतालीस सौ रुपया इनके वहाँ पर भी पहुँच गए हैं, जिसमें कि पंद्रह सौ पिछले माह का पीएलआई भी है। ये सब बातें उन्होंने लिखी हैं। फरजाना रामपुर से हैं और उन्होंने कहा है कि पैंतालीस सौ रुपया सेंट्रल गवर्नमेंट का जो है वो अभी पैसा नहीं आया है, ये चीज़ें लिखी गई हैं। तो वो अभी कई लोगों का नहीं आया, वजह क्या है वो नहीं पता है, शायद क्लोजिंग का समय हो या कुछ भी, जिस कारण कुछ चीज़ें हो रही हों जन जो है केंद्र से। सरला सिंह हरदोई से हैं, पैंतालीस सौ, तीन हज़ार, साथ ही पंद्रह सौ ऐसे सब मैसेज आए हैं। साथ ही ये कुछ जानकारियाँ उन्होंने भेजी हैं और नीचे कुछ लिख करके भी भेजा है कि भैया जी आपकी खबरें तीनों टाइम देखती हूँ, आपके द्वारा विभाग की सारी जानकारी मिलती हैं, अब हम लोगों को किसी से पूछना नहीं पड़ता है, आपके द्वारा सारी जानकारी मिलती रहती है। कभी-कभी ऐसा होता है आपकी जानकारी के पाँच छः रुपये बाद ऑफिस से बताया जाएगा कि गतिविधि का कैलेंडर डाल दिया, आप ये काम कराना है, ऐसी चीज़ें होती हैं। तो अच्छी बात है, इसीलिए कहता रहता हूँ कि डेली अपनी खबरों को देखा करें। साथ ही आज के इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं दोस्तों, धन्यवाद।